अगर हिंदुस्तान का एक सेनिक एक जवान शहीद होगा तो इसे शहीद का दर्जा दिया जाएगा अगर अगर एक अगनीवीर जिसके दिल में वही भापना है जो जवान दूसरे जवान के दिल में है अगर वो शहीद होगा तो आर्मी और हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद का दर्शार नहीं देगी अगनी विल जो है उसको अगनी विल नाम दिया है मगर वो कॉंट्राइक लिवर्ग अगमी है सच्चाइए देश में यह जो नफरत का महल बन रहा है इसका कारण क्या है किसानों से पूछा मज़्दूरों से चोटे-चोटे बच्चों से पूछा योगां से पूछा और सब ने कहां राहू जी नफरत का कारण डर है और डर का करण अन्याए है यह देश कि हर कोने कोने में आप किसी भी गरीप्यक्ती से पूछ लो हर रोज इस देश के हर कोने कोने में अन्याए हुका है कि है आतिक अन्याए समाजिक अन्याए कि सालों के घिलाफ अन्याए युँआं के घिलाफ अन्याए महि लाफ अन्याए जहां भी आँ देखो अन्याई ही अन्याँ दिखेगा यह देखो एक और अन्याँ के बार में बोला आर्मी की भट्टी नहीं करवाया अब एक और बार अब एक नहीं चीज दिखती है अब अगर हिंदुस्तान का एक सैने एक जवान शहीद होगा तो इसे शहीद का दर्जा दिया जाएगा मगर अगर एक अगनीवीर जिसके दिल में वही भावना है जो जवान दूसरे जवान के दिल में है अगर वो शहीद होगा तो आर्मी और हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद का दर्जा नहीं देगी 274 जिसको कोई इसथ मिलेगी और दूसरा कि जो आर्मी वाला है अग्लीयन को ना कैंटीन मिलेगी है ना पेंचिन मिलेगा आप और नाओ शहीत का दर्जा मिलेगा कि ए हिंदुस्तान की डिफेंस का बजट जो है ये जवानों की ट्रेनिक में नहीं डालना चाहते यह यह को अगानि के लिए हतियार खरीदने के लिए हिंदुस्तान के बजट का पूरा पैसा उसको देना चाहते हुआ हाँ अच्छा की के चलो कि अगरी मीं की बाद जोड़ो रेलवे की बाद करो रेलवे में अगर पिहार का युवा रोजगार चाहता है आज उसको मिल सकता है कर लो जितने एक्जाइम करने आपको ना सेदा में भर्ती मिलेगी ना रेलवे में मिलेगी कि ना किसी पब्लिक सेक्टर यूनिट में मिलेगी क्यों क्यों कि धिलने की सरकार चाहती है कि आप सब लोग कॉन्ट्राक्ट के मजबूर बनो अगने में जो है उसको अगने में नाम दिया है मगर वो कॉन्ट्राक्ट लेवर्ग आदमी है सचाहिए है उसे जब भी उनको निकालना हो निकाल सकते हैं बिना पुचे बिना पेंशन बिना मदद बिना कुछ उसकों पारे भाद थेख सकते हैं यहीं सारे के सारे पब्लिक सेक्टर यूनिट के साथ यह हो रहा है